नमस्कार दोस्तों, Aaosikhen चैनल में आपका स्वागत है। आज मैं एक बहुत ही खूबसूरत डिज़ाइन लाई हूँ जिसे आप एज अ Border भी इस्तेमाल कर सकते हैं या फिर एज डिज़ाइन के तौर पे भी आप उसे इस्तेमाल कर सकते हैं। और इसे बनाने में फंदों का कोई बंधन नहीं है, आप अपने रिक्वायरमेंट्स के अनुसार कितने भी फंदे डाल सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, हम डिज़ाइन बनाते हैं। तो फंदे डालने के बाद आप पहला फंदा सीधा बुने, फिर उन अपनी ओर करें और नेक्स्ट फंदा उल्टा। अब उन दूसरी ओर अगला फंदा हम एक बार सीधा बुनेंगे और फिर इसी फंदे में एक बार पीछे से सीधा। तो हमने देखिए एक फंदे से दो फंदा बना लिया। अब उन अपनी ओर करेंगे, नेक्स्ट फंदा उल्टा, फिर उन दूसरी ओर नेक्स्ट फंदा हम सीधा बुनेंगे। अभी इस फंदे को हमें गिराना नहीं है। फिर इसी फंदे में हम बैक साइड से देखिए बैक लूप से एक और फंदा बना लेंगे। तो हमने देखिए एक फंदे से दो फंदा बना लिया। उन अपनी ओर करेंगे, अगला फंदा उल्टा, नेक्स्ट फंदा सीधा। फिर अभी हमें इस फंदे को गिराना नहीं है, इसी फंदे में बैक लूप से एक और फंदा बना लेना है। तो हमने देखिए एक फंदे से दो फंदा बना लिया। उन अपनी ओर अगला फंदा उल्टा, नेक्स्ट फंदा सीधा बुनना है और एक फंदे से हमें दो फंदा बना लेना है, अगला फंदा उल्टा। तो हमें एक फंदा सीधा बुनना है, सीधे में एक से दो फंदा बनाना है और अगला फंदा उल्टा बनाना है। तो इसी क्रम में पूरी लाइन कंप्लीट कर लेंगे।
सेकेंड रो और रॉन्ग साइड। तो पहला फंदा हम स्लिप कर लेंगे। अब उन अपनी ओर करेंगे। अब ये देखिए, ये हमने एक से दो फंदे बनाए थे। सीधा बुनते हुए एक से दो फंदे बनाएंगे। अब इन दोनों फंदों को हम एक साथ लेंगे और एक उल्टा फंदा बना लेंगे। अब उन दूसरी ओर करेंगे। नेक्स्ट फंदा देखिए सीधा है तो सीधे को हमें दो बार बुनना है। एक बार सीधा बुना और फिर बिना फंदा गिराए इसी में बैक लूप से एक और सीधा उन अपनी ओर किया। नेक्स्ट फंदा देखिए हमने सीधा बुनते हुए एक से दो किया था, तो अब की इन दोनों फंदों को हम एक साथ लेंगे और दो का एक कर लेंगे उल्टा बुनते हुए। तो यहाँ पे जो फंदे बढ़े थे वो वापस घट गए। नेक्स्ट फंदा देखिए सीधा है तो इसे हमें सीधा बुनना है, फंदा गिराना नहीं है। इसी फंदे में बैक लूप से एक और सीधा फंदा, एक से दो फंदा। नेक्स्ट फंदा देखिए हमने एक से दो किया था तो अब की इन दोनों को एक साथ लेंगे और उल्टा बुनते हुए दो से एक कर लेंगे। सीधा बुनते हुए एक से हमें दो करना है और उन अपनी ओर करना है और उल्टा देखिए ये उल्टा बुनते हुए इन दोनों फंदों को एक साथ लेके दो से एक कर लेना है। उन दूसरी ओर सीधा बुनते हुए एक से दो, उन अपनी ओर उल्टा बुनते हुए दो से दो फंदे हैं देखिए, एक और दो, एक और दो, दो से एक, सीधा बुनते हुए एक और दो, उन अपनी ओर और उल्टा बुनते हुए एक और दो, दो से एक। तो हमें एक ही लाइन रिपीट करना है, फ्रंट से भी और बैक से भी। सीधे वाले फंदे को हमें दो बार बुनना है और देखिए उल्टे वाले फंदे में दो फंदे हैं तो उन्हें दो का एक कर लेना है। सीधे वाले फंदे में एक से दो करना है और देखिए यहाँ पे दो फंदे हैं तो दोनों को एक साथ लेके दो का एक कर लेना है।
अब फिर हम थर्ड लाइन में आ गए हैं तो पहला फंदा एज स्टिच है, इसे स्लिप कर लीजिए। नेक्स्ट फंदा उल्टा है, देखिए यहाँ पे दो फंदे हैं तो दोनों को एक साथ लेते हुए दो का एक कर लेंगे। नेक्स्ट फंदा सीधा है तो उसमें एक बार फ्रंट से सीधा और एक बार बैक लूप से सीधा। नेक्स्ट फंदा उल्टा है, देखिए दो फंदे हैं तो दोनों को एक साथ लेके दो का एक कर लेना है। तो दो ही फंदे का डिज़ाइन है और एक ही line का, तो इतने ही हमें दूर आना है। देखिए फ्रेंड्स, डिज़ाइन बनके तैयार है। दो फंदे का और ek line ka design है। सामने से ये ऐसा है और बैक से ऐसा है, यानी दोनों साइड से ये एक जैसा ही दिखाई देगा। तो फ्रेंड्स, डिज़ाइन आपके सामने है, आशा है आपको पसंद आया होगा। तो please like, share and subscribe. Thanks for watching.